हेलो दोस्तों मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ ट्रेडिंग लैब चैनल पर दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सबसे जो मेजर आज एक एन्वल जनरल मीटिंग थी रिलाइन्स की और इसमें क्या बारा बड़ी बाते बताई गई क्योंकि देखे बहुत ज़्यादा फेवरेबल कंडिशन दिख रही है और इसका मार्केट पे भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट आएगा और मार्केट जो है बहुत अच्छा बिहेव करेगी क्योंकि इससे फॉ अच्छा बारा बड़ी बाते डिसकस की गई जिससे की आने वाला मार्केट का जो रुकते होगा और रिलाइन्स के स्टॉक का भी हम इसमें एनलेसिस करेंगे कि कैसा रिलाइन्स का स्टॉक कल बीहेव कर सकता है और देखे सबसे पहली जो बात आ रही है रिलाइन्स की वो अपना RIL में 20% का स्टेक जो है वो सेल कर दिया है और इससे जो है बहुत ही ज़ादा फेवरेबल कंडिशन बनेगी क्योंकि देखे अभी बजट में जब से अनॉंसमेंट्स आई थी उसके बाद से हमारे निफ्टी में करेक्शन इतनी ज़ादा आई कि बारह हजार एकसो दो के असपास से निफ्टी सीधा 10,800 के असपास आ गया और सेंसेक्स कहीं 3,000 से 4,000 पॉइंट के बीच में लुडग गया क्योंकि देखे उसमें फॉरन पोर्टफोलियो इंवेस्टर्स के ऊपर एडिशनल टेक्स जो सरकार ने लगाया था उसके ऊपर अभी भी कोई सरकार का जैसा कि मैंने आपको कल वीडियो में अपने बताया था कि हाँ इस पे कुछ रूलिंग आ सकते लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं है लेकिन ये बड़ी खबर आ रही है कि रिलाइंस इसके रिलाइंस ने अपना जो स्टेक सेल किया है इससे जो है अंदाजन एक लाख कर रूड रूपया फॉरंड डारेक्ट इंवेस्टमें जो FDI की फॉर्म में भारत में आएगा और ये वाला जो पैसा है ये ये आगे कैसे लगता है आगे एक्सपेंशन के जो क्या प्लैन्स होंगे रिलाइंस के उस पर डिपेंड करेगा और कि दिखे देखे एगे में उन् रिपेंग हैं नियू लास्ट ये इर क्रॉस कर दिया ये बहुत बड़ी रकम होती है और रिलाइंस रिटेल जो है मुकेश अमबानी ने बताया कि ये रिलाइंस जो रिटेल है ये टॉप फाइव रिटेल वर्म्स में आने लग गया वर्ल्ड की तो ये बहुत बड़ी ची उन्होंने अनॉंस किया कि Jio और Microsoft ने ये एक Cloud Data Center जो है जैसे आपने Amazon Web Services का नाम सुनाओ का कि Cloud पर hosting होती है जो भी applications बन रही है जो भी startups आ रही है उनकी उनको ये infrastructure प्रवाइड करेगा cloud-based infrastructure प्रवाइड करेगा Jio और Microsoft ये बहुत major announcement है कि Jio जो है अब आपका एक एक तरह से Cloud infrastructure हो गया या फिर आप कह दिए infrastructure as a service और देखे software as a service होता है infrastructure as a service होता है जिसमें आप अपना एक cloud पर पूरा infrastructure देते हैं और जो भी startups है जो भी web-based startups है उनको सिर्फ और सिर्फ अपना जो है न वहाँ पर install करना है बाकी सारा administration और हर चीज जो है वो cloud पर ही आपको मिलेगा ये subscription-based model होता है तो इससे भी Jio को फाइदा होगा क्योंकि startups बहुत जादा उभर रही है और Jio और Microsoft का combination हो गया और Microsoft का Azure platform है अगर आप इसको और Google पर सर्च कीजेगा थोड़ी research कीजे research करने से knowledge update होती है Azure platform है Microsoft का वो cloud-based platform है उसको Jio के साथ combine करके देखा जाएगा तो fourth जो आ रही है कि Jio startups को 1500 रुपे पर मन्त के subscription model पे यह चीज़ देगा और Jio की connectivity और app जो है startups को 1500 रुपे मात्र 1500 रुपे पर मन्त पे मिलेगा देखिए उन Reliance का model यह है कि वह बहुत ही low cost शुरू में लेके आता है और उसके बाद वो subscribers बनाता है और उसके बाद वहाँ पर जो है न रेट बढ़ाता है Reliance Jio जब launch हुआ तब भी ही हुआ था कि उन्होंने free इतना दिया कि सब ने अपना आधार कार्ट देखे Jio book करा रहे हैं तो आज की date में Jio के subscribers बहुत ही जादा हो गए तो यह एक बड़ी news है फिफ्थ जो main point इसमें बताया गया वह है Jio और Microsoft 365 जो Microsoft 365 services है वह offer करेंगे इसके बारे में additional नहीं बताया गया है लेकिन Jio जो है धीरे धीरे आपका software services में भी थोड़ा अपना पैर जमाने की कोशिश कर रहा है उसके बाद Jio fiber यह बहुत important है Jio fiber की welcome offer launch की गई है जिसमें announce किया गया कि HD और 4K television set और 4K set-top box Jio forever एक annual plan होगा उसके साथ मिलेंगे तो एक तरह से देखिए जो competition है इसमें Hathway है काफी सारी firms है जो provide कर रही है डिश TV है एक तरह से Jio जो है अब अपने fiber Jio क्या launch कर रहे है Jio अभी अपना broadband में आ रहा है तो वो broadband के जरीए जो है जो है ना यह जो cable TV की market है और set-top box HD TV भी उसके साथ साथ अपने HD TV भी आपको सब्सक्रिप्शन जैसे mobile phones देता था वैसे HD TV भी सब्सक्रिप्शन बेस्ट मॉडल पे देगा तो वो चाहता है कि आप TV भी ना करीदे TV भी उनसे ले और TV के ऊपर जो set-top box लग रहा है वो भी उनसे ले सारा कुछ उनसे ले उसके बाद देखे मुकेश 5.4 lakh crore जो है लास्ट पांच सालों में कंपनी ने काफी सारे वर्टिकल्स में इंवेस्ट कराई है बहुत बड़ी इंवेस्टमेंट होती है किसी कंपनी के लिए देखे कल जो है रिलाइंस जो है काफी जादा जूम करने वाला है क्योंकि एनलेस्ट और जो फर्म्स हैं वो रिलाइंस रिटेल की लिस्टिंग जो यहां पर इसका IPO प्लान कर रहे है मुकेश हमानी नेक्स्ट फाइव यर्स में तो जी रिलाइंस जी और रिलाइंस रिटेल भी आपको ट्रेडिंग के लिए अब थोड़े टाइम बात जब भी वह अनॉंस करेंगे तब मिलेगा यह बहुत अच्छी न्यूस है और इसके बाद जो मेजर न्यूस है वो दोस्तों जीयो का गीगा फाइबर जो है सब्टमबर पांच 2019 से लांच हो जाएगा जो की थर्ड अन्वर्सरी अफ जीयो है उसके बाद इसके इसके जो प्लांस होंगे वो 700 रुपे से होंगे जैसे दे है कि internet of things internet of things यह होता है कि दोस्तों internet के थूँ आप अपने घर के AC को manage करें आप भूल गए इसी off करना तो आप अपने mobile से ही app के थूँ अपने AC को off कर लें मालीजे आप office से घर आ रहें तो आप चाहते है आदा गंटा पहले ही मैं जो है अपना AC जो है on कर लूँ तो वो IOT services भी launch कर रहा है और IOT services में आ रहा है एक तरह से वो software services में आने की कर रहा है और जीओ फाइबर का जो रोल आउट है वो बारा महीने में पूरा हो जाएगा जो जीओ फाइबर जिसके उपर home broadband और सारी services HD 4K चलेंगी तो यह major announcements आपको पता होनी चाहिए क्योंकि आप market में trade कर रहे है और कल जो है देखे कल जो है कैसा reliance react कर सकता है एक बर चार्ट के उपर अच्छा reversal दिया था और उसके बाद देखे एक डोजी बना जो कि एक continuation दिखा रहा है आपको और कल जो है यह surely gap up होने वाला है और gap up होने के बाद जो भी targets बताए जा रहे हैं कि शुरू में at least 100 points की movement आ सकती है लेकिन उसके बाद फिर मैं कहूंगा कि profit booking आ सकती है higher levels पे higher levels प मैंने आपको analysis सिखाया है कि आप option chain में open interest का analysis देखिए कि कहां पे सबसादा call writing हो रही है थोड़ा खुद खुद भी आप homework कीजिए और मैं चाहूंगा कि आप इसका option chain का analysis खुद कीजिए जो भी आपको problems आ रही है आप खुद सर्च करके खुद थोड़ा homework भी कीजिए दोस देखें अगर सुबा अच्छी move दी तो यह कहां तक move जा सकती है इस चीज को आप assess अपने आप करेंगे और option chain में जहां सबसे ज़्यादा call writing आपको दिख रही है और वहाली call writing आप जो है एक level देखेंगे और वहां पे क्या होता है जब reliance का stock वहां पर price वहां पर आता है त आप सीखो की analysis कैसे किया जाता है दोस्तों तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको कुछ summary points बताए जो reliance की आज annual general meeting हुई थी और reliance के बहुत पूरे plans हैं कि reliance जो है पूरा धमाल मचाने वाला है और जो है एक जबरदस्त market में एक धमाका type देखने को आपको मिल सकता है आज market बंद थी और कल जो है market open होगी और कल देखते हैं क्या होता है दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक कीजेगा चैनल को subscribe कीजेगा और bell icon को जरूर प्रेस कीजेगा ताकि मेरे वीडियो आपको ऐसे ही मिलते रहें और आप इनका भरपूर मात्रा में फायदा उठा सके थैंक्यू दोस्तों